सो फ्रेंड, आज के ये जो वीडियो है बहुत ही स्पेशल है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि धनी कार्ड का जो बैलेंस है उसको सीधे आप बैंक अकाउंट पे कैसे Transfer कर पाएंगे विदाउट कोई भी चार्ज के। जी हाँ फ्रेंड, यहाँ पे एक भी रुपया का आपको चार्ज नहीं देना है और जो आपका जो भी धनी के अंदर जो भी बैलेंस है उसको सीधे बैंक अकाउंट के अंदर आप Transfer कर पाएंगे। सो फ्रेंड नमस्कार, मैं हूँ आपका दोस्त मुरारी गोस्वामी और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल वाला नोटिफिकेशन को भी दबाना ना भूलें। तो मैं यहाँ पे आप लोग के सामने ही जो हमारे पास जो लिमिट है यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड नौ सौ अड़सठ रुपया। अब इसको सीधे बैंक अकाउंट के अंदर आप Transfer करने वाला हूँ, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा तभी आपको समझ आएगा। सो फ्रेंड आप देख सकते हो ये इस बैलेंस को Transfer करने के लिए मैं एक एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है फ्रेंड, इस पर सबसे पहले आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा और जब सक्सेसफुली आप अपना अकाउंट क्रिएट कर देंगे उसके बाद यहाँ पे आपको डिपॉजिट, विड्रॉल, ट्रांजैक्शन ये सारा चीज़ आपको यहाँ पे आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ सबसे पहले कि इस वाली एप्लीकेशन के अंदर मैंने केवाईसी डिटेल्स अपना कंप्लीट कर लिया है। केवाईसी करने के लिए आपके पास पैन कार्ड, आधार कार्ड होना जरूरी है, तभी जाके आप यहाँ पे केवाईसी कर लेंगे। जब आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाता है तो यहाँ पे बैक आ जाता हूँ और यहाँ पे देख सकते हो एक डिपॉजिट का ऑप्शन देखने को मिलता है। डिपॉजिट के ऊपर यहाँ पे आपको जितना भी धनी में आपका जो भी लिमिट है उसको अगर आपको Transfer करना है तो यहाँ पे सबसे पहले आपको इस वैलेट के अंदर आपका जो बैलेंस है उसको ऐड करना होगा। तो मैं आप लोग को दिखाने के लिए यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ ऐड करता हूँ और हंड्रेड रुपीज़ डिपॉजिट के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही मैंने डिपॉजिट के ऊपर क्लिक किया, आप स्क्रीन पे देख सकते हो फ्रेंड काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है हमें, जो किस मैटर से जो ये पेमेंट आप करना चाहते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो debit card, UPI, net banking, काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन आ चुका है। तो धनी कार्ड का जो बैलेंस होता है फ्रेंड, उसके लिए आपको credit card with debit card का जो ऑप्शन है उसको क्लिक करना होगा। तो मैंने यहाँ पे ये ऑप्शन ओपन कर लिया। अब यहाँ पे जो भी धनी वैलेट जो भी कार्ड आपके पास है उसका जो भी नंबर होता है, कार्ड नंबर, सीवीवी, एक्सपायरी जो भी होता है उसको यहाँ पे फिल करना है। तो मैं ये डिटेल्स आप लोग के सामने ही यहाँ पे फिल कर देता हूँ। ये डिटेल्स मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ। देखिए सारा डिटेल्स मैंने फिल कर दिया। अब यहाँ पे एक्सपायरी का ऑप्शन आ चुका है, एक्सपायरी भी मैंने यहाँ पे फिल कर, आप देख सकते हो फ्रेंड सीवीवी भी यहाँ पे मैं एंटर हो चुका है। अब यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है पे, ठीक है। अब पे के ऊपर जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे देख सकते हो पेमेंट प्रोसेसिंग पे जा चुका है। अब धानी की ओर से ओ टी पी हमारे पास रिसीव होगा और वो ओ टी पी जैसे ही मैं यहाँ पे एंटर करूँगा तो धानी से मेरा जो है बैलेंस वो डेबिट हो जाएगा और इस वैलेट के अंदर आ जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ओ टी पी भी रिसीव हो चुका है और अभी मैं यहाँ पे इसको फिल कर देता हूँ। जैसे ही मैंने सबमिट किया फ्रेंड, आप देख सकते हो यहाँ पे धनी की ओर से हमें कंफर्मेशन मैसेज भी आ चुका है कि धनी कार्ड का जो बैलेंस है वन हंड्रेड आपका कट गया है। मैं आपको सबसे पहले धनी वैलेट में जाके दिखा देता हूँ कि मेरा जो बैलेंस वो डेबिट हो चुका है और मैसेज भी आ चुका है। अब इसको आपको बैंक में कैसे Transfer करने वाला है ये आपको मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले आप देख सकते हो इस वाली एप्लीकेशन में यहाँ पे आपको एक बैक बटन मिलेगा, बैक के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे फिर से बैक आ जाना है। यहाँ पे देख सकते हो विड्रॉल फंड का ऑप्शन है, ठीक है। विड्रॉल फंड के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और सबसे पहले फ्रेंड जितना भी बैलेंस आप यहाँ पे डिपॉजिट करना चाहते हैं तो उतना आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। मिनिमम आप 300, उम, से कम विड्रॉल नहीं कर सकते हो और मैक्सिमम जो है आप अनलिमिटेड कर सकते हो जितना आप करना चाहें। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना बैंक डिटेल्स, यहाँ पे आपका नाम, यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर, यहाँ पे आईएफएससी कोड, ये सारा डिटेल्स जानने के बाद आपको सेंड के ऊपर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे आप लोग को सबसे पहले जितना भी मैंने विड्रॉल लिया है इसका प्रूफ आप लोग को मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। मैंने विड्रॉल सेक्शन के ऊपर क्लिक किया तो आप देख सकते हो फ्रेंड 415, 400, 300, 332, ये जो सारा पेमेंट है ये मुझे बैंक में रिसीव हो चुका है, ठीक है। तो अगर आप धानी कार्ड का बैलेंस को सीधे बैंक अकाउंट पे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं विदाउट कोई चार्ज के, इस एप्लीकेशन में कोई भी आपको चार्ज नहीं लगेगा, तो आप सीधे अपने बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और यहाँ पे जो बैलेंस क्रेडिट में जो भी टाइम लगता है फ्रेंड वो ज़्यादा नहीं लगेगा, आपको 10 से 15 मिनट इंतजार करना है, आपका जो बैंक के अंदर बैलेंस क्रेडिट कर दिया जाता है। सो फ्रेंड यही था इन्फॉर्मेशन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।